Nirav Modi और मेहुल चौकसी का PNB घोटाला, नुकसान 13,578 करोड़ रुपए। ABG shipyard SBI घोटाला, नुकसान 22,842 करोड़ रुपए। ये वो घोटाले हैं जिन्हें बैंकिंग सेक्टर के सबसे बड़े फ्रॉड्स में से एक कहा जाता है। लेकिन CBI द्वारा 20 जून को एक और FIR दर्ज की गई, जिससे देश के आगे अब तक का सबसे बड़ा बैंकिंग घोटाला सामने आया, जिसमें SBI, PNB, UBI, Bank of Baroda जैसे कई बैंकों को 34,615 करोड़ रुपए की चपत लगी है। सही सुना आपने, 34,615 करोड़ रुपए। ये इतना बड़ा अमाउंट है कि इसने बड़े बड़े बैंकों की नींद उड़ा दी है। क्या है ये घोटाला, कौन है इस घोटाले का मास्टरमाइंड और कैसे ये घोटाला इन बैंकों की नजर में आया? इन सभी सवालों के जवाब मिलते हैं CBI द्वारा दर्ज की गई FIR में। तो चलिए जानते हैं देश के इस सबसे बड़े बैंकिंग घोटाले के बारे में। नमस्कार, मेरा नाम है भूपेंद्र सोनी और आप देख रहे हैं Uncut. 11 फरवरी 2022 को यूनियन Bank ऑफ इंडिया के DGM Vipin Kumar Shukla द्वारा इस घोटाले को लेकर एक शिकायत दर्ज करवाई गई, जिसमें दीवान हाउसिंग कॉरपोरेशन लिमिटेड यानी DHFL और उसके CMD रहे Kapil Wadhawan और तब के डायरेक्टर धीरज वाधवान और sudhakar shetty को मिलाकर 14 एक्यूज्ड पर यह आरोप लगाया गया कि उन्होंने UBI की अध्यक्षता में बने 29 बैंकों के कंसोर्शियम के साथ धोखाधड़ी की है। FIR के मुताबिक Kapil Wadhawan ने इन लोगों के साथ मिलकर बैंकों को अपनी कंपनियों को लेकर गलत जानकारी दी और 42,871 करोड़ रुपए का लोन लिया, जिसमें से DHFL ने 34,615 करोड़ रुपए का लोन वापस नहीं लौटाया, जिससे इन बैंकों को भारी नुकसान उठाना पड़ा। CBI के मुताबिक इस पूरी कॉन्स्पिरेसी में जो सबसे बड़े मास्टरमाइंड्स हैं वो DHFL के प्रमोटर और डायरेक्टर रहे दोनों Wadhawan भाई हैं और उसके अलावा sudhakar shetty का नाम भी इसमें दर्ज है। Sudhakar shetty की बात करें तो वो कभी मुंबई के फेमस दीपा बार के मालिकों में से एक था और उसका नाम पहले भी गैंगस्टर इकबाल मिर्ची के मनी लॉन्ड्रिंग केस में सामने आया था। 2005 में दीपा बार बंद हो गया और शेट्टी कंस्ट्रक्शन के बिजनेस में उतर गया। महाराष्ट्र के रीजनल न्यूज चैनल्स में भी sudhakar shetty का शेयर बताया जाता है और इंडिया टुडे की खबर के मुताबिक 1980 के दशक में sudhakar shetty पर अवैध शराब बेचने का केस भी दर्ज हो चुका है, यानी शेट्टी का दामन पहले से ही दागदार था।
खैर, Wadhawan भाइयों की कुंडली हम बाद में खोलेंगे, पहले FIR को डीकोड करने की कोशिश करते हैं। DGM Vipin Kumar Shukla द्वारा दी गई कंप्लेंट में बताया गया कि कैसे DHFL की स्थापना साल 1984 में हुई थी और तब से ही इस कंपनी को Bank ने क्रेडिट फैसिलिटी दे रखी थी। कंप्लेंट में यह बताया गया है कि UBI ने वक्त वक्त पर DHFL को दिए जाने वाले लोन को रिव्यू किया और कंपनी द्वारा जो फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की गई उसी को आधार मानकर लोन सैंक्शन किया गया। FIR के मुताबिक साल 2010 तक सब कुछ सही चल रहा था, लेकिन 2010 में DHFL और उससे जुड़ी कंपनियों को लोन की जरूरत थी। ऐसे में UBI की लीडरशिप में 29 बैंकों का एक कंसोर्शियम बनाया गया, जिसमें से 17 बैंकों ने 2010 से 2020 के बीच DHFL को कुल 42,871 करोड़ रुपए का लोन दिया। 2019 के बाद DHFL ने डिफॉल्ट करना शुरू कर दिया और बैंकों ने अलग अलग तारीखों पर इस पैसे को NPA घोषित करना शुरू किया और DHFL के इन अकाउंट्स को Fraud की कैटेगरी में डाल दिया। 31 जुलाई 2020 को RBI को इस Fraud की जानकारी दी गई और यह भी बताया कि उस वक्त तक किस Bank का कितना पैसा NPA हुआ है, जिसकी लिस्ट ये रही। इस लिस्ट के मुताबिक सबसे ज्यादा पैसा 9,898 करोड़ स्टेट Bank ऑफ इंडिया का डूबा है। दूसरे नंबर पर Bank ऑफ इंडिया है 4,044 करोड़ रुपए, तीसरे नंबर पर केनरा Bank है 4,022 करोड़ रुपए और चौथे नंबर पर यूनियन Bank ऑफ इंडिया है जिसके 3,814 करोड़ रुपए का लोन NPA हो गया। इसके अलावा पंजाब नेशनल Bank को भी 3,802 करोड़ रुपए की चपत लगी है। इनमें से PNB और SBI का लोन तो ऐसा है जो पूरे का पूरा ही पे नहीं किया गया है। लेकिन अब सवाल ये उठता है कि बैंकों को अपने साथ हुए इतने बड़े Fraud का आखिर पता कब चला। CBI द्वारा दर्ज की गई FIR के मुताबिक DHFL ने मई 2019 के बाद डिफॉल्ट करना शुरू किया, लेकिन इससे पहले ही IL&FS company द्वारा अपने लोन में डिफॉल्ट करने के चलते NBFC कंपनियों को फंड रेज करने में दिक्कत आनी शुरू हो गई थी। उधर DHFL के शेयर्स का प्राइस लगातार नीचे जा रहा था और जब Bank ने डायरेक्टर से इस बारे में पूछा तो उनका जवाब था कि शेयर प्राइस के गिरने की वजह DHFL के इन्वेस्टर्स द्वारा अपने कमर्शियल पेपर्स बेचना है। लेकिन 2019 में जब मीडिया में DHFL के प्रमोटरों और डायरेक्टर्स के खिलाफ Fraud की खबरें छपनी शुरू हुई, तब बैंकों की चिंता और बढ़ने लगी, जिसके चलते 1 फरवरी 2019 को कंसोर्शियम में शामिल बैंकों ने एक मीटिंग की, जिसमें DHFL के मुद्दे को लेकर 7 बड़े बैंकों की एक कमेटी बनाई गई, जिसमें शामिल थे SBI, Bank of Baroda, Bank of India, Canara Bank, Central Bank of India, Syndicate Bank और UBI।
जिसके बाद A&M और KPMG को DHFL के ऑडिट के लिए अपॉइंट किया गया ताकि ये पता लगाया जा सके कि कहीं कोई Fraud तो नहीं हुआ। इस ऑडिट के दौरान जहां एक तरफ DHFL के ऑफिसर बैंकों से ये कह रहे थे कि वो कंपनी में अंदरूनी सुधार कर रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ मीडिया में DHFL के डायरेक्टर Kapil Wadhawan कंपनी की पोजीशन को लेकर बड़े बड़े दावे कर रहे थे। लेकिन जब मई 2019 में DHFL ने अपनी लोन पेमेंट में डिफॉल्ट करना शुरू कर दिया और उनके लोन अकाउंट NPA होने लगे, तो बैंकों ने अक्टूबर 2019 को DHFL को RFA यानी रेड फ्लैग अकाउंट में डाल दिया और 18 अक्टूबर को कंपनी के Kapil Wadhawan और धीरज राजेश वाधवान के खिलाफ लुकआउट सर्कुलर जारी कर दिया और कंपनी को दिए लोन को NPA घोषित कर दिया गया। जिसके बाद DHFL को दिवालिया घोषित किया गया और जून 2021 में DHFL का कंट्रोल Piramal Group के पास आ गया, जिससे बैंकों ने 5,977 करोड़ रुपए रिकवर किए और साथ ही नॉन कन्वर्टिबल डिबेंचर्स के जरिए 7,186 करोड़ रुपए भी रिकवर किए गए। लेकिन अब बड़ा सवाल यह है कि बैंकों से लिया गया इतना ज्यादा पैसा आखिर गया कहां? इसका ब्यौरा मिलता है KPMG द्वारा DHFL के ऑडिट से मिली जानकारी में, जिसके मुताबिक DHFL द्वारा लोन और एडवांस के तौर पर मिला पैसा इंटर कॉर्पोरेट डिपॉजिट के जरिए टोटल 66 कंपनियों या लोगों को दिया गया, जो DHFL के प्रमोटर और डायरेक्टर से संबंधित थे। इन 66 एंटिटीज को 29,100 करोड़ रुपए के लोन और एडवांसेस डिसबर्स किए गए, जिनमें इंटरेस्ट मिलाकर 29,849 करोड़ रुपए आउटस्टैंडिंग थे। जांच में यह भी पता चला कि इन 66 में से 40 एंटिटीज ऐसी हैं जिन्हें कपिल वाधवान सीधे तौर पर कंट्रोल करते थे। यहां तक कि इन कंपनियों में डायरेक्टर कौन होगा, टैक्स ऑडिटर कौन होगा, ये सब भी कपिल वाधवान ही तय करते थे और इन एंटिटीज के पैसे पर भी उन्हीं का कंट्रोल था। इन 66 एंटिटीज की डिटेल भी FIR में दी गई है। यानी कुल मिलाकर बात इतनी है कि जो हजारों करोड़ों का पैसा DHFL और इससे जुड़ी कंपनियों ने लोन के तौर पर UBI के कंसोर्शियम से लिया, उस पैसे को कपिल वाधवान की ही कंपनियों में घुमाया गया। और कई ऐसे केसेस भी सामने आए जहां DHFL ने जो लोन लिया उस पैसे से बाकी बैंकों से लिए लोन की पेमेंट की गई, यानी पैसे को एक Bank से दूसरे Bank में भी घुमाया गया। लेकिन KPMG के फोरेंसिक ऑडिट के मुताबिक इस पूरे घोटाले में Bank के अधिकारियों की भी मिली भगत रही है, जिसके चलते ये केस दर्ज किया गया। लेकिन ये पहली बार नहीं है जब DHFL का नाम किसी घोटाले में आया है। साल 2019 में कपिल वाधवान का नाम राणा कपूर और येस Bank घोटाले से भी जुड़ा था। कपिल वाधवान ने येस Bank द्वारा DHFL में 3,700 करोड़ के निवेश के बदले राणा कपूर की बेटियों की कंपनी के जरिए 600 करोड़ रुपए की रिश्वत दी थी।
येस Bank के घोटाले में भी ये दोनों Wadhawan भाई CBI और ED के रडार पर हैं, जिन्हें 2020 में गिरफ्तार भी किया गया था, लेकिन बाद में जमानत पर छोड़ दिया गया। Kapil Wadhawan पहले भी कोरोना और अपनी बीमारी का बहाना देकर जांच से बचते रहे हैं, लेकिन इस बार लगता है CBI का शिकंजा इन पर पूरी तरह से कस चुका है और जल्द ही ये दोनों भाई जेल की सलाखों के पीछे हो सकते हैं। तो ये है DHFL घोटाले का पूरा गणित। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और जानकारी से भरे ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल Uncut.